यहाँ हमें zero point three five divided by five find करना है। तो पहले तो हम इस डेसिमल को फ्रैक्शन में कन्वर्ट कर लेते हैं, तुम्हारे लिए थोड़ा इजी हो जाएगा। अब ज़ीरो पॉइंट थ्री फाइव को फ्रैक्शन में कन्वर्ट करेंगे तो न्यूमरेटर में सारे नंबर्स आ जाएंगे और यहाँ डेसिमल के बाद दो डिजिट है तो डिनोमिनेटर में वन के बाद आएगा दो जीरो। तो अब हमें zero three five by hundred को फाइव से डिवाइड करना है। अब देखो यहाँ एक फ्रैक्शन है तो फाइव को भी हम लिख देते हैं फाइव बाई वन, तो हमें मिल गया thirty five by hundred divided by five by one. अब दो फ्रैक्शंस को डिवाइड करने के लिए हम फर्स्ट फ्रैक्शन को ऐसे ही लिख देते हैं, डिवाइड के जगह हम करते हैं मल्टीप्लाई और यहाँ आता है सेकंड फ्रैक्शन का रेसिप्रोकल, मतलब इसका उल्टा। अब फाइव बाई वन का उल्टा होगा वन बाई फाइव। अब दो फ्रैक्शन को मल्टीप्लाई करने के लिए हम न्यूमरेटर्स को साथ में मल्टीप्लाई करेंगे और डिनोमिनेटर्स को साथ में मल्टीप्लाई करेंगे। अब देखो यहाँ थर्टी फाइव और फाइव दोनों फाइव से डिविजिबल है, तो इनको हम फाइव से डिवाइड कर देते हैं। तो ये हो गया फाइव वन से फाइव, ये हो गया फाइव सेवन से थर्टी फाइव, तो हमें मिल गया सेवन बाई हंड्रेड। अब क्वेश्चन हमें डेसिमल में गिवन था तो हम आंसर भी डेसिमल में देंगे। तो देखो यहाँ डिनोमिनेटर में तीन डिजिट है और न्यूमरेटर में बस एक ही डिजिट है, तो अगर हम न्यूमरेटर में भी तीन डिजिट बना ले तो हम इसे इजीली डेसिमल में कन्वर्ट कर सकते हैं। सेवन को हम लिख देंगे जीरो जीरो सेवन। अब यहाँ डिनोमिनेटर में वन के बाद दो जीरो है तो इसको डेसिमल में कन्वर्ट करने के लिए हम न्यूमरेटर में दो डिजिट के आगे डेसिमल पॉइंट लगाएंगे, तो हमें मिल गया जीरो पॉइंट जीरो सेवन। तो हमारा आंसर आ गया जीरो पॉइंट जीरो सेवन।